ये एक ऐसा अधबुद नजारा है जिसे आप देखते रह जाएंगे आँखे ठक जाएंगी लेकिन मन नहीं भरेगा समंदर तल से करीब 1400 मीटर उपर, 1500 मीटर लंबा पहाड और जंगलों को जोडने वाला ये ब्रिज इन दिनों अपनी अनोखी बनावट के लिए दुनिया भर में सुर्खिया बटो रहा है सोशल मीडिया पर इस पुल की तस्वीरें और वीडियो वाइरल हो रही है ये है वियत नाम का काउ वांग पुल जिसे लोग गोल्डन ब्रिज के नाम से भी जानते हैं इसके खुबसूर्ती से निगाहें हटाना बेहद मुश्किल काम है एक जहलक में ही लोग इस पुल के दिवाने हो रहे हैं इस पुल का इस्तमाल करने वालों को ऐसा महसूस होता है मानो वो भगवान के हाथों पर चल रहे हो ये ब्रिज दो हाथों के सहारे टिका हुआ है जिसे भगवान के हाथ कहा जाता है इसे देखने में ऐसा लगता है कि मानो इस ब्रिज को खुद भगवान ने अपने दोनों हाथों पर टिका रखा है दोनों हाथों को पत्थर के रंग में रंगा गया है इस ब्रिज को देखने दुनिया भर से हजारों सैलानी आते हैं यही कारण है कि इसका नजारा प्रेटकों को अपनी और और बिज़ादा आकरशित करता है हजारों की संख्या में सैलानी इसे देखने के लिए आ रहे हैं इस साल जून में इस पुल का उदखाटन किया गया था यह पुल ब्रिज बाना हिल्स के उपर महजूद है पुल के दोनों तरफ लोबेलिया क्राईस से थेमस फूल भी लगाए गए हैं जो इसे प्राकरतिक रूप से आकरशक और बेहुद खुबसूरत बनाते हैं